स्वागत है आप सबका मेरे चैनल GAURAV CROOKS पे। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि हम इस वीडियो में कक्षा ग्यारहवीं यानी क्लास इलेवेंथ का जो जनरल इंग्लिश का पेपर होने वाला है पंद्रह मार्च को पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर्ड का, वो देखने वाले हैं इस वीडियो में। इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिए। और आप लोग कमेंट में बहुत सारी गालियाँ देते हैं कि ये वो ऐसा वैसा, तो अगर आप पेपर एक्सपेक्ट कर रहे हैं रियल तो आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने के लिए तैयार रहिए। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो से निकल के आएंगी। तो मैं आपको पहले बता दूं कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। मैं गारंटी नहीं दे रहा कि ये एग्जैक्ट क्वेश्चंस हैं, लेकिन फिर भी ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। तो हम देखेंगे इस वीडियो में। मैं, मैंने और सारे भी वीडियोस बना रखे हैं, तो आप उनको जाके देख सकते हैं। इसका PDF मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा टेलीग्राम पे वीडियो डालने के बाद। तो हम स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। इसमें हम देखते हैं पहला क्वेश्चन जो है सेक्शन ए का पैसेज है वन का, ये दो पैसेज मतलब हैं, इसमें आपको पैसेज पढ़ के आंसर्स देने हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें पहला क्वेश्चन है what kind of art is dance. Second question है what is fundamental to dance, what kind of cultural tradition does India has. तो इस तरह से आप क्वेश्चंस को पढ़ के आंसर दे सकते हैं। बहुत ही अच्छा PDF है ये, काफ़ी क्लियर क्वेश्चंस हैं इसमें, तो आपको ज़्यादा मतलब क्लियर रहेगा। आप बिल्कुल भी छोड़िए नहीं, इनको अच्छे से तैयार कर लीजिए। क्या पता ये क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आ जाएँ। ये सेकंड पैसेज है आपके पेपर का। काफ़ी सारे बच्चे रिक्वेस्ट कर रहे हैं रियल पेपर प्रोवाइड करने के लिए। तो रियल पेपर देखिए अगर लीक होता तभी आपको मिलेगा, अगर नहीं लीक होता तो कोई गारंटी नहीं है। अगर लीक हो रहे हैं पेपर तो कल शाम तक आपको मिल जाएंगे टेलीग्राम ग्रुप पे। तब तक आप इन क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करते रहिए, क्योंकि ये क्वेश्चन ही बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सेकंड पैसेज है आपके स्क्रीन पे। इसके बाद इसके क्वेश्चंस भी आपके स्क्रीन पे आ गए हैं। In many countries only dash is enough for people to express their ideas. In India an educated man is expected to master dash. तो इस तरह से आप क्वेश्चंस को पढ़ लीजिए। सेक्शन बी में हम देख रहे हैं writing skills, grammar and translation का क्वेश्चंस है। इसमें आपको ऑप्शन भी प्रोवाइड किए गए हैं हर क्वेश्चन के साथ, तो आपको ईजी हो जाएगा ये। उसके बाद do as directed यानी ग्रामर का क्वेश्चन है। Both dash sons are very intelligent, both his sons are very intelligent होगा इसमें। I have much work to do, he gave away a little money he had to charity, charity sorry. इस तरह से आप क्वेश्चंस को पूरा प्रिपेयर कर लीजिए और अपनी पढ़ाई बिल्कुल जारी रखिए, बिल्कुल गैप नहीं देना है आपको। पेपर्स अगर नहीं आए तो आपका लॉस नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी। अफवाहों में बिल्कुल ध्यान मत दीजिए, जैसे कि न्यूज़ फैल रही थी पेपर्स कैंसिल होंगे, डेट आगे बढ़ेंगे, कुछ भी नहीं होने वाला है ऐसा। सारे पेपर्स अपने अपने टाइम पे लिए जाएंगे, इसलिए प्रिपेयर्ड प्रिपेयर्ड रहिए आप। इसमें सेलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन के क्वेश्चंस हैं।
आप इनको चुन के लिख सकते हैं। उसके बाद डी ऑप्शन, डी क्वेश्चन में चेंज द वॉइस का क्वेश्चन पूछा गया है। उसके बाद चेंज द नरेशन है, सेलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन, यानी कि चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें आपको करेक्ट नरेशन चूज़ करना है। फिफ्थ क्वेश्चन में आपको ट्रांसलेट करना है इंग्लिश टू पंजाबी, ऑप्शन आपके लिए दिए गए हैं, यानी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं, आपको इसमें से फाइंड करना है। आप देख लीजिए, is it a thoroughfare, he was making fun of me. इसके बाद choose the correct translation from Punjabi to English, यानी इसमें अपोजिट हो गया है, अब पंजाबी टू इंग्लिश ट्रांसलेट करना है हमें। अगर आप चाहते हैं मैं इसका आंसर प्रोवाइड करूं तो आप मुझे कमेंट कर दीजिए और इस वीडियो पे कम से कम सौ लाइक्स कर दीजिए, तो मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। बाकी हेट्रेड तो मिलता ही रहेगा, आप पढ़ाई पे अपने ध्यान रखिए। सेक्शन सी में हम देख लेते हैं, लिटरेचर है ये आपका, मतलब टेक्स्ट बुक सॉल्यूशंस आपके करने पड़ेंगे। Who is the writer of Gender Bliss, how many years did Khushwant Singh study abroad, what is considered a restraint on liberty, who wrote the chapter a president speaks, what is globalization. इस तरह से आप क्वेश्चंस देख लीजिए पूरे और प्रिपेयर करते रहिए अपने पेपर्स के लिए। फिफ्टींथ को आपके एग्जाम होने वाले हैं, आपके पास अभी भी कुछ टाइम है। फिर बी क्वेश्चन में आपका है आंसर इन वन वर्ड, यानी कि एक फ्रेज या वन वर्ड या एक सेंटेंस में आपको आंसर लिखना है। शॉर्ट आंसर टाइप है ये। सेवन्थ क्वेश्चन में आपको स्टेंजा दिया हुआ है एक, उसके बेस पे आपको आंसर्स लिखने हैं। दो ऑप्शन है इसमें, इसमें इसको ये एक आपको करना है। चार नंबर का क्वेश्चन है। जिस बहुत बच्चे बोल रहे थे कि इसमें सेंट्रल आइडिया नहीं दिया हुआ है, इसमें सेंट्रल आइडिया भी मैंने देखा है कि है इसमें, इसलिए मैं मानता हूँ कि ये रियल पेपर हो सकता है। एग्जैक्ट सेम पेपर दिख रहा है, इसलिए हम इसको बिल्कुल नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं। इसको अच्छे से तैयार कर लीजिए। दो ऑप्शन दिए गए हैं आपको सेंट्रल आइडिया लिखने के लिए, the little back black boy और एक ऑप्शन है मदर्स डे। एट्थ क्वेश्चन है answer any three of the following questions in forty to fifty words each. आपको वर्ड लिमिट दिया हुआ है, उसको क्रॉस नहीं करना है। इसके बाद हम नाइन्थ क्वेश्चन देख लेते हैं। इसमें से कोई दो आपको करने हैं, चार दिए हुए हैं options, forty to fifty words एक के ईच करने हैं। Answer any one of the following questions in sixty to seventy words. ये थोड़ा लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस में आ रहा है। इसका पहला क्वेश्चन है what is the relationship between liberty and discipline. Second question option है इसका give a brief pen portrait of grandmother. अगर आप चाहते हैं मैं इसके आंसर प्रोवाइड करूं तो आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए, आप मुझे टेलीग्राम पे बता सकते हैं या तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप जरूर जरूर ज्वाइन कर लीजिए और आपको अगर रियल पेपर चाहिए तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मोस्ट बहुत चांसेस हैं कि शायद अगर पेपर रिलीज़ होते हैं तो आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। और अपनी पढ़ाई जारी रखिए। बेस्ट ऑफ लक दोस्तों। वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।